Hello friends, welcome back to positive approach. This is Nitesh Bhardwaj. कैसे हो आप? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आपको पता है कि permutation के बारे में जो है हमने बहुत डिटेल में पढ़ा था। आज जो है हम combination के बारे में पढ़ेंगे। combination के कुछ इंपॉर्टेंट जो है formulas करेंगे, Numerical से इसको समझेंगे और इसके और permutation के बीच में क्या combination है उसको भी जो है बड़े आराम से समझेंगे, ताकि आपको जो बिल्कुल भी कंफ्यूजन ना हो। आइए तो बिना वक्त गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले combination combination होता क्या है? देखिए, सबसे पहले मैंने आपको permutation के बारे में बताया था कि permutation क्या है। permutation होती है अरेंजमेंट, ठीक है। permutation के बारे में पढ़ा था हमने। permutation क्या होती है? अरेंजमेंट। कि मान लीजिए कोई तीन ऑब्जेक्ट है, उसमें से दो सिलेक्ट करने हैं और उनकी जो आपस में क्या अरेंजमेंट होगी, ठीक है। यार combination क्या होती है? combination होती है selection. Combination is selection of object. तो इन कॉन्सेप्ट को जो आप बिल्कुल आराम से समझिएगा, दिमाग में बिठा लीजिएगा, तभी जो है आप combination और permutation में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होंगे। ऐसा नहीं है कि मैंने आपको permutation पहले पढ़ा दिया अब नहीं पढ़ाऊंगा, बिल्कुल इसके साथ साथ इसके बीच में डिफरेंस भी आपको बताता रहूंगा ताकि आपके दिमाग में जो है अच्छे से यह चीज बैठ जाए। combination मैंने कहा कि selection of object. For example देखिए, अभी थोड़ा सा एग्जाम्पल से समझते हैं, फिर उसके बाद मैं आपको उसके Numerical कराऊंगा तो आपको जो है ज्यादा क्लियर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए एक्स वाई जेड कोई तीन प्लेयर हैं हमारे पास, ठीक है, तीन प्लेयर हैं हमारे पास। हमने जो है टीम बनानी है, टीम बनानी है टू प्लेयर्स की, टू प्लेयर्स की हमने टीम बनानी है। अब आप देख रहे हैं तीन प्लेयर हमें दिए गए हैं, टू प्लेयर की जो हमने क्या बनानी है, टीम बनानी है। तो कौन कौन सी टीम हो सकती है देखिए, एक्स वाई, वाई जेड और एक हो सकती है जेड एक्स। तो ये तीन जो है हमारे पास क्या हो सकती है, टीम हो सकती है, ठीक है। अब हमने क्या किया देखिए, हमने तीन प्लेयर थे उसमें से दो की सिलेक्शन की, थ्री सी टू। जब सिलेक्शन करेंगे हम किसी ऑब्जेक्ट की तो हमारे पास जो है combination बनता है। तो थ्री सी टू जो है हमारे पास आ गया, जिसका जो फॉर्मूला होता है एन सी आर, इसका फॉर्मूला भी मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। इसका जो फॉर्मूला होता है देख लिख लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टोरियल फॉर्मूला है, N factorial over R factorial into N minus R factorial. अब यहाँ पर अप्लाई कीजिए, three factorial divided by two factorial into three minus two factorial which is equal to three into two divided by two, three minus two one, two से टू कैंसिल हो गया थ्री। तो आप देख सकते हैं तीन ही टीमें हमारे पास बनी है दो प्लेयर की। जब हमने तीन प्लेयर में से जो है दो प्लेयर की सिलेक्शन करनी है टीम्स बनाने के लिए तो उसे क्या कहते हैं, combination कहते हैं। और उसमें फार्मूला क्या लगता है, एन सी आर का, ठीक है, एन सी आर का फार्मूला होता है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, आप कह सकते हैं कि एक एक्स वाई है और दूसरा क्या है, वाई एक्स combination भी हुआ, ठीक है। लेकिन combination में जो है ऑर्डर मैटर नहीं करता। यहाँ पर जो है A B is equal to B A ही होता है, लेकिन permutation में ऑर्डर मैटर करता है। A B can not equal to B A, इस बात को ध्यान रखिएगा, permutation में ऑर्डर मैटर करता है, combination में ऑर्डर मैटर नहीं करता। यहाँ पर एक्स वाई जो है वाई एक्स के बराबर ही होता है। ठीक है, I hope आपको यह अच्छे से समझ आ गया होगा कि गिवन ऑब्जेक्ट में से जब हम किसी की गिवन ऑब्जेक्ट की सिलेक्शन करते हैं, जैसे तीन प्लेयर है, हमने टीम बनानी है जिसमें से दो प्लेयर की टीम होनी चाहिए, दो दो प्लेयर की। अब कितने इसके जो है combination बन सकते हैं, तो हमने तीन प्लेयर में से दो सिलेक्ट किए, ठीक है, क्योंकि हमें दो दो की जो है टीम बनानी थी, थ्री सी टू, तो इतने नंबर ऑफ टीम हमारे पास बन जाएंगी, इतने नंबर ऑफ combination हमारे पास आ जाएंगे। आइए अब कुछ इंपॉर्टेंट formulas करते हैं, इन्हें आप नोट डाउन कर लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको जो है एक बुक में नहीं मिलेगा, इसलिए जो मैं आपको इसको करवा रहा हूं। देखिए पहला जो फार्मूला है यही फार्मूला है, इसको मैं फिर से लिख लेता हूं, N C R which is equal to N factorial over R factorial into N minus R factorial. यह तो हो गया हमारा combination का फार्मूला, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है। ठीक है, अब दूसरा देखिए N C N, N C N कितना होता है हमारे पास, वन होता है, और permutation में हमने पढ़ा था एन पी एन कितना होता है हमारे पास, फैक्टोरियल एन। अब दूसरा it is equal to N C zero, वो भी हमारे पास कितना होता है, वन होता है। combination और permutation में आपको बिल्कुल भी जो है कंफ्यूज नहीं होना है, इसलिए जो है मैं आपको साथ साथ में इसका डिफरेंस भी बता रहा हूँ। देखिए आगे चलते हैं, एक और फॉर्मूला है, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला, इससे एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अभी आप formulas जो है नोट डाउन कर लीजिए, एक साथ आपको करवाता हूं, इसके बाद जैसे ही क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उसमें से आपको बहुत अच्छे से जो है समझ आ जाएगा। एन सी ए, अगर मान लीजिए N C A is equal to N C B है, ठीक है, यह क्या इंप्लाइज करता है, यह इंप्लाइज करता है यहाँ पर जो एन होगा वो किसके बराबर होगा, ए प्लस बी के बराबर, N is equal to A plus B. इससे जो है लास्ट ईयर एग्जाम में क्वेश्चन आया था, इसलिए मैं आपको फिर से कह रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, इनको लिख लीजिए। देखिए एक और एक और फार्मूला है N C R, N C R को है हम जो है N C N minus R भी जो है लिख सकते हैं। ठीक है, एक और फार्मूला लिखिए, बहुत इंपॉर्टेंट फार्मूला है, if N C R plus N C R minus one होगा, N C R plus N C R ये किसके बराबर होगा, ये होगा N plus one C R के। If N C R plus N C R minus one होगा, यह किसके बराबर होगा, N plus one C R के। ये जो है पांच फार्मूला है, इनको आप नोट डाउन कर लीजिए और जो है इनको याद कर लीजिए। ठीक है, इसके साथ साथ मैं आपको जब जैसे हम क्वेश्चन सॉल्व करेंगे उस हिसाब से हम देखेंगे कौन सा फार्मूला कहां पर अप्लाई होता है। ठीक है, और वीडियो को जो है पूरी देखिएगा तभी जो आपको समझ आएगा, और कल वाली वीडियो भी बहुत इंपॉर्टेंट होगी, उसमें मैं आपको जो है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाऊंगा। चलिए आगे चलते हैं, अब जो है Numerical के बारे में पढ़ते हैं।
गिवन क्वेश्चन है N C nine is equal to N C eight दिया गया है, फाइंड एन सी सेवनटीन। यह मैं पहले जो है बिल्कुल इजी सा एग्जांपल ले रहा हूँ, इसके बाद हम थोड़े टिपिकल एग्जांपल के ऊपर जाएंगे। देखिए बिल्कुल इजी है, फॉर्मूला अप्लाई कीजिए। एन सी नाइन का क्या फॉर्मूला होता है, एन सी आर का भी हमने पढ़ा, फिर से लिख देता हूँ। N C R is equal to N factorial over R factorial into N minus R factorial. ठीक है, अब देखिए N C nine, N factorial divided by nine factorial into n minus nine factorial which is equal to n factorial divided by eight factorial n minus eight factorial। देखिए कितना इजी है, बिल्कुल इजी है। इस n के साथ ये n क्या हो गया, कैंसिल हो गया। अब देखिए one over nine factorial, factorial खोल देते हैं नाइन इंटू एट इंटू, तो इसको हम जो है एट फैक्टोरियल लिख सकते हैं, into n minus nine factorial which is equal to one over eight factorial into, इसको खोलते हैं n minus eight into n minus nine factorial है। एन माइनस नाइन क्यों हुआ, क्योंकि जब हम खोलते तो माइनस वन करते हैं, n minus eight minus one n minus nine. यहाँ से आप देख सकते हैं एट फैक्टोरियल के साथ eight factorial cancel, n minus nine factorial के साथ n minus nine factorial cancel. देखिए कितना ईजी है। यहाँ से कितना आया, इसको ऊपर ले जाते हैं, n minus eight is equal to nine, ऊपर जाके n, n is equal to nine plus eight कितना हो गया, सेवनटीन हो गया। अब हमसे पूछा है एन सी सेवनटीन कितना होगा, एन हमारे पास निकल गया which is equal to seventeen C seventeen. हमें पता है एन सी एन कितना होता है, एन सी एन का फॉर्मूला भी हमने पढ़ा, कितना आ गया, वन आ गया। I hope यह क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन है, a committee of three persons constituted a group of two men and three women, in how many way can this be done. ये बोल रहा है कि हमें कमेटी बनानी है तीन पर्सन की, ठीक है, कितने पर्सन की, तीन पर्सन की क्या है, हमें कमेटी बनानी है। ठीक है, हमें पता लग गया कि इसमें जो है combination लगेगा। ठीक है, constituted a group of two men and three women, तो टोटल कितना हो गया आप बताइए मुझे, टोटल पर्सन कितने हैं वहां पर, पर्सन लिखता हूं क्योंकि पर्सन में जो है मैन और वुमेन आ गए। टोटल पर्सन कितने हैं, फाइव है। और कितने पर्सन की कमेटी बनानी है हमें, तीन पर्सन की हमें कमेटी बनानी है। तो बिल्कुल ईजी है, क्या combination होगा बताइए, पांच में से जो है हमने कितने पर्सन की कमेटी बनानी है, थ्री पर्सन की जो है कमेटी बनानी, जो combination क्या आ गया इसका, फाइव सी थ्री। बिल्कुल ईजी है। देखिए अब क्या पॉसिबिलिटीज आई, फार्मूला लगाइए, five factorial over three factorial into three five minus three factorial which is equal to five into four into three factorial divided by three factorial into five minus three two factorial two into one, three से three cancel, two one jar two, two two jar four, five two jar ten. इतने नंबर ऑफ वेज जो है, टेन नंबर ऑफ वेज से जो है हम कमेटी बना सकते हैं तीन पर्सन की, जिसमें से जो है two man and three women है। टोटल पर्सन पांच हो गए। ठीक है, पांच पर्सन से हमने कितने पर्सन की कमेटी बनानी है, तीन पर्सन की कमेटी बनानी, तो कितने नंबर पॉसिबल वेज है, टेन है। अब ठीक है, अब दूसरा में ये क्या बोल रहा है, बिल्कुल ध्यान से देखिए, how many of this committee would exist, कि कितनी कमेटी होगी एग्जिस्ट करेगी जिसमें एक मैन होगा और दो वुमेन होगी। ठीक है, अब ध्यान दीजिएगा यहाँ पर तीन पर्सन है, कितने पर्सन की कमेटी बन रही है? तीन पर्सन की, जिसमें एक आदमी होना चाहिए और ये अब है बोल रहा है कि दो औरतें होनी चाहिए। अब आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, एक जो मैन होगा किससे सिलेक्ट होगा? टू मैन से, ठीक है। तो टू सी वन से जो है एक सिलेक्ट किया, ठीक है। अब दूसरा क्या होगा? थ्री वुमेन, हमें बोल रहा है कि टू वुमेन की कमेटी होनी चाहिए जिसमें एक मैन हो और टू वुमेन हो, टोटल होनी चाहिए थ्री। कितने टू वुमेन जो है किससे सिलेक्ट होगी? थ्री वुमेन से, multiply by three C two. तो यह जो है हमारा रिक्वायर्ड नंबर ऑफ combination आ गया। कितना हो गया देखिए, टू सी वन टू आएगा और थ्री सी टू कितना आएगा, three into two divide by two which is equal to six. तो ऐसी कमेटीज कितनी होंगी जिसमें जो है टू वुमेन होगी और वन मैन होगा, तो कितनी होगी total number of committee? Six होगी। I hope आपको यह जो है क्वेश्चन अच्छे से समझ आ गया होगा। हाँ, यहाँ पर है आपके दिमाग में यह क्वेश्चन अराइज हो सकता है कि यहाँ पर मल्टीप्लाई ही क्यों हुआ, ठीक है, प्लस क्यों नहीं हुआ। आप यहाँ पर ध्यान से देखिए, हमें बोला गया है कि ऐसी कमेटी तैयार करनी है जिसमें एक आदमी हो और दो औरतें हो। एक आदमी जो हमें सेलेक्ट करना है टू मैन से, दो आदमियों से करना है तो टू सी वन, ठीक है। साथ में हमें जो है दो औरतें भी सिलेक्ट करनी है, लेकिन दो औरतें किससे सिलेक्ट होगी? पांच पर्सन से तो होगी नहीं, क्योंकि तीन ही हमारे पास वुमेन है। तो तीन में से जो है थ्री सी टू, थ्री तीन में से जो है दो combination हमने लेने, तीन में से हमने दो औरतें सेलेक्ट करनी है। और जब भी हमने कहा कि सिलेक्शन होता है तब combination होता है, तो बीच में क्या होगा? मल्टीप्लाई होगा। इसका मैं आपको शॉर्टकट तरीका भी बताऊंगा जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि कहां पर जो है प्लस लगता है और कहां पर जो है मल्टीप्लाई हो जाता है। तो वीडियो को पूरी देखिएगा, अंत में जो मैं आपको यह भी बताऊंगा कि कहां पर प्लस होता है, कहां पर मल्टीप्लीकेशन होता है। आपको कुछ भी सोचने की जरूरत नहीं है, आपको मैं वो तरीका था डायरेक्ट आप यहाँ पर या तो प्लस करेंगे या तो मल्टीप्लाई करेंगे। तो वीडियो को पूरी जरूर देखिएगा। आगे का एक और एग्जाम्पल करते हैं जिससे जो है आपको combination की पूरी जो है आपको अच्छे से समझ आ जाएगी। हमारे पास क्वेश्चन है, what is the number of ways of choosing four card from pack of fifty two playing cards, कि हमने चार कार्ड जो है वो सिलेक्ट करने हैं फिफ्टी टू प्लेइंग कार्ड के। तो ठीक है, इसकी जो रिक्वायर्ड नंबर ऑफ combination कितना हो जाएगा, अभी मैं सिर्फ क्वेश्चन ही पढ़ रहा हूँ कि फोर कार्ड है जो pack of fifty two card से होंगे, तो रिक्वायर्ड नंबर कितना आ जाएगा फिफ्टी टू सी फोर। यह जो हमारी रिक्वायर्ड combination होगी कि बुंजास कार्ड में हमने है जो है चार कार्ड सेलेक्ट करना है, तो यह जो हमारी combination आ गया। ठीक है, अब पहला जो हमारे से पूछा जाता है कि four card are of the same suit, कि जो है फोर कार्ड है जो सेम सूट से होने चाहिए। कितने सूट होते हैं देखिए, बिल्कुल ध्यान से देखिएगा देखिएगा कितने सूट होते हैं pack of fifty two cards में, चार सूट होते हैं। ठीक है, जिसमें जो है थर्टीन थर्टीन होता है सब में, ठीक है, थर्टीन थर्टीन थर्टीन, जिसमें ट्वेंटी सिक्स ब्लैक होते हैं और ट्वेंटी सिक्स जो है रेड होते हैं।
अब हमें बोल रहा है कि four card are of the same suit, कि जो चार कार्ड जो हमने सेलेक्ट करने हैं वो एक ही सूट के होने चाहिए। कितने के होने चाहिए, एक ही सूट के होने चाहिए। तो इसकी जो है रिक्वायर्ड नंबर ऑफ combination क्या आएगा, देखिए थर्टीन से जो है हम सेलेक्ट कर लेते हैं कितने, फोर, प्लस नेक्स्ट थर्टीन से क्या कर लिया सिलेक्ट फोर, प्लस थर्टीन से क्या कर लिया select four, plus next thirteen से कितने कर लिए सिलेक्ट फोर। तो सभी जो चार कार्ड है, जो सभी से चार कार्ड जो हमने सेलेक्ट किए डिफरेंट सूट से जो हमने सेलेक्ट किए, और इसके बीच में क्या है प्लस आएगा। और यह मैं आपको अभी इस क्वेश्चन के अंत में बताऊंगा कि आपको कैसे जो है यह याद रखना है कि कहाँ पर जो है प्लस हो रहा है, कहाँ पे मल्टीप्लिकेशन हो रही है। ठीक है, देखिए four card are of the same suit. ठीक है, पहले से हमने तेरह निकाल लिए, combination आ गया, प्लस दूसरे से भी तेरह निकाले तो प्लस किया और इसका भी combination आ गया, प्लस तीसरे से तेरह निकाले और चौथे से भी जो है हमने चार, तेरह में से चार निकाल लीजिए। माफ कीजिएगा मैंने अभी यहाँ कहा कि तेरह निकालिए, लेकिन तेरह में से हमने कितने निकालने हैं चार, क्योंकि हमें बोला है फोर कार्ड करने हैं हमने ड्रॉन। ठीक है, तो पहला तो आपको I hope clear हो गया होगा कि four card of the same suit होगा, thirteen C four plus thirteen C, इसको आप सॉल्व कीजिए आपके पास आंसर आ जाएगा। दूसरा क्या बोल रहा है ध्यान दीजिएगा, four card belong to four different suit, कि जो चार कार्ड होते हैं निकालने हमने वो फोर डिफरेंट सूट से होने चाहिए। मतलब आपको अभी इसका बिल्कुल पता कि थर्टीन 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 का सूट होता है। ठीक है, तो एक हमारे पास थर्टीन सी वन पहले से हमने निकाल लिया, मल्टीप्लाई बाय थर्टीन सी वन दूसरा कार्ड हमने दूसरे से ले लिया, तीसरा कार्ड हमने तीसरे से ले लिया और चौथा कार्ड जो हमने चौथे से ले लिया। तो यहाँ के बीच में क्या हुआ, मल्टीप्लाई हुआ, क्योंकि हमें बोला गया था four card belong to four different suit, कि जो चार कार्ड होंगे वो चारों सूट को बिलोंग करेंगे। ठीक है, तो ये देखिए एक कार्ड हमने पहले से ले लिया, दूसरा हमने दूसरे से लिया, तीसरा तीसरे से और चौथा चौथे सूट से ले लिया। I hope यह जो है आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसको जो है आप आराम से जो है सॉल्व कर सकते हो। इसको कितना आ गया, यह आ गया थर्टीन सी वन की पावर फोर। ठीक है, बिल्कुल ईजी है। अब आगे देखिए हमारे पास थर्ड है are face card. Face card होना चाहिए, उसकी combination क्या होगा, तीसरे का पूछ रहा है कि आर फेस कितने फेस कार्ड होते हैं, there are twelve face card होते हैं। अब हमें जो ये बोल रहा है कि सभी जो आर फेस कार्ड होने चाहिए, फोर कार्ड, तो ठीक है ट्वेल्व में से हमने क्या सिलेक्ट करने हैं, फोर कार्ड निकालने हैं। तो ट्वेल्व जो हमारे पास फेस कार्ड होते हैं, इसमें से ट्वेल्व सी फोर हो गया, यहाँ पर फॉर्मूला लगाइए, कितना आ गया twelve factorial divide by four factorial into twelve minus four factorial. इसको सॉल्व कीजिए, आपके पास रिक्वायर्ड आंसर आ जाएगा। फेस कार्ड बोल रहा है, फेस कार्ड होते हैं टोटल ट्वेल्व, हमने निकालने कितने हैं, फोर कार्ड चूज करने हैं, तो ट्वेल्व सी फोर हो गया, क्योंकि हमने बोला है combination क्या होता है, सिलेक्शन। सिलेक्शन को है बारह में से हमने चार कार्ड निकाल दिए फेस कार्ड। अब आगे देखिए two are red and two are black, इसको मैं मिटा रहा हूं। ये अब हम चौथा कर रहे हैं। इसमें ये क्या बोल रहा है कि टू are red है, ये बोल रहा है कि टू रेड होने चाहिए और टू जो है ब्लैक होने चाहिए, ठीक है। अब रेड कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स जो है रेड होते हैं, तो ट्वेंटी सिक्स से हमने कितने निकालने हैं, टू मल्टीप्लाई बाय ब्लैक भी कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स होते हैं, तो कितने निकालने हैं ट्वेंटी सिक्स से टू। यहाँ पर क्या हुआ, मल्टीप्लाई हुआ। अभी आपको बताता हूँ कहाँ पर जो हमें कैसे पता लगाना है कि शॉर्टकट यहाँ पर मल्टीप्लाई हो रहा है, कहाँ पर जो है ऐड हो रहा है। I hope यह भी आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि इसकी combination कैसे निकल रही है। लास्ट है हमारे पास card of the same colour, कि जो कार्ड है वो हो सेम कलर का होना चाहिए। अब देखिए दो ही कलर होते हैं, एक रेड होता है और दूसरा क्या होता है, ब्लैक होता है। रेड कितने होते हैं, ट्वेंटी सिक्स होते हैं, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स होते हैं। Card are of the same colour, ये बोला कि जो कार्ड है वो सेम कलर के होने चाहिए, तो ट्वेंटी सिक्स से कितने निकाल लिया हमने, फोर, या तो ट्वेंटी सिक्स सी फोर होगा प्लस ब्लैक होंगे, या तो ट्वेंटी सी सिक्स फोर होगा, ठीक है। देखो card of the same colour, या तो रेड होंगे या तो क्या होंगे, ब्लैक होंगे। I hope यह combination जो आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब मैं आपको बताता हूं कि क्या फार्मूला आपने याद रखना है कि कब प्लस होगा और अब कब मल्टीप्लिकेशन होगा। देखिए ध्यान से सुनिएगा, जो मैं कह रहा हूं ये आपको किसी भी बुक में नहीं मिलेगा। देखिए जब हमें बोल, देखिए एक चीज आप याद रखिए, जब होगा क्वेश्चन में अगर एंड होगा या और होगा, ठीक है, दो चीजें हैं आपके पास, या तो एंड है या है और, ठीक है। एंड का मतलब क्या होता है हिंदी में और, और और का मतलब क्या होता है या। इन दो चीजों को ध्यान से समझिए। देखिए अगर आपके पास एंड होगा क्वेश्चन में, क्या होगा, एंड होगा, तो वहां आपने सिंपल क्या करनी है, मल्टीप्लाई। क्या करनी है आपने, मल्टीप्लिकेशन। जैसे देखिए यहाँ पर एंड है, ठीक है, एंड है, two card are red, two card are blue, दो लाल होने चाहिए और दो ब्लैक होने चाहिए, तो वहां पे क्या होगा, मल्टीप्लिकेशन। देखिए दो रेड है और एंड मतलब हिंदी में और, और जो है दो ब्लैक होने चाहिए, तो जहां पर एंड आएगा या और आएगा, जैसा आपको पता लग रहा है कि दो रेड दो ब्लैक, तो यहां पर क्या होगी, मल्टीप्लिकेशन होगी, ठीक है। यहां पर क्या होगी, मल्टीप्लिकेशन होगी। जैसे यहां पर पूछा गया था four card belong to four different suit, ठीक है, four card belong to four different suit, कितने सूट होते हैं हमारे पास, थर्टीन थर्टीन का होता है, ठीक है, कि सभी, या तो देखिए थर्टीन सी वन इसमें और दूसरा होगा दूसरे में और तीसरा होगा तीसरे से और चौथा होगा चौथे सूट से, ठीक है। तो यहां पर देखिए और आ रहा है, और जब आता है तो मतलब एंड, तब हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे।
ठीक है, तो four different card belong to four different suit. ठीक है, ये ये कह रहा है कि देखिए चार डिफरेंट कार्ड है, चार डिफरेंट, तो इसका मतलब क्या हुआ, एक कार्ड एक सूट का होगा, दूसरा कार्ड दूसरा का होगा, मतलब एक एक और दूसरा, फिर तीसरा और चौथा, इस तरीके से यहाँ मल्टीप्लिकेशन हुआ। I hope यह कॉन्सेप्ट आपको अच्छे से समझ आ रहा होगा। अब दूसरा है और, या तो और लिखा होगा या या, मतलब देखिए card of the same colour, या तो लाल कलर का है या ब्लैक कलर के चारों कार्ड है। ठीक है, ये बोल हमने पूछा था गया था कि चार कार्ड निकालने हैं। देखिए card of the same colour, या तो रेड होंगे, रेड में से हमने चार निकाल लिए, या ब्लैक में से हमने चार निकाल लिए। जब या होगा it means यहाँ पर और होगा, तो आपने क्या करना है, प्लस करना है, क्योंकि या तो रेड होंगे सारे कार्ड या तो ब्लैक होंगे, तो यह कॉम्बिनेशन उसमें बनेगा, इसलिए यहाँ पर क्या आएगा, एडिशन आएगा। अब देखिए four card of the same suit, ये क्या क्या बोल रहा है कि फोर कार्ड जो है सेम सूट के होते हैं। देखिए यहाँ पर थर्टीन होता है, दूसरा भी थर्टीन का होता है, तीसरा भी थर्टीन का होता है और चौथा भी थर्टीन सूट का होता है। ठीक है, four card of the same suit, अब इसमें से हमने चारों निकाल लिए, या तो ये होंगे प्लस, या तो ये होंगे प्लस, या तो ये होंगे प्लस, या तो ये होंगे, इसलिए यहां पर जो है प्लस किया। I hope आपको यह कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ आ गया होगा। एक और शॉर्टकट बता देता हूं, उस तरीके से भी आप समझ सकते हैं, फिर जो आपको इजी लगता है आप उस तरीके को अपना लीजिए। देखिए और ऐसे आप कैसे समझ सकते हैं कि कब मल्टीप्लिकेशन होगा और कब जो है एडिशन होगा, बिल्कुल ध्यान दीजिएगा। जब हमसे देखिए यहाँ पर पूछा गया था कि फोर कार्ड निकालना है, ठीक है, यह मैं आपको बिल्कुल मिसलेनियस है, यह किसी बुक में नहीं मिलेगा, यह मैं आपको समझने के लिए बता रहा हूं। देखिए हमसे बोला गया था कि फोर कार्ड जो है निकालने को बोला गया था, ठीक है, ध्यान दीजिए हमें बोला कि four card of the same suit, ठीक है, अगर चारों कार्ड निकल गए सेम सूट से, ठीक है, निकाल दिया हमने चारों कार्ड, जो हमसे पूछा गया था चार कार्ड निकल गए, लेकिन सूट तो हमारे पास बच गए, इसलिए यहाँ पर आप ऐड कीजिए thirteen C four plus thirteen C four plus thirteen C four, यहाँ पर ऐड कीजिए। अब ये बोल रहा है कि four card belong to four different suit, कि चार कार्ड जो है चार डिफरेंट सूट को, तो इसका मतलब होता है थर्टीन सी वन, पहले सूट से एक निकाला, दूसरे से भी एक निकालेंगे, लेकिन अब यहाँ पर ध्यान दीजिए अभी तक हमारे पास एक ही कार्ड आया है, तीन और कार्ड बच गए हैं, ठीक है। तो जब अभी तक एक ही कार्ड आया है तो उसके लिए आप मल्टीप्लाई करेंगे। अब दूसरा आ गया, अभी भी पूरा नहीं हुआ, तीसरा आ गया, अब जो है चौथा कार्ड भी हमारे पास आ गया, ठीक है, क्योंकि चाबी चारों सूट से हमने एक एक कार्ड निकाला, हमें चार कार्ड चाहिए थे, इसलिए जो है यह निकल गया, मल्टीप्लाई किया। अब यहाँ पर देखिए card of the same colour, ठीक है, ट्वेंटी सिक्स सी फोर कंप्लीट निकल गए ना चार, इसलिए हम इसमें ऐड करेंगे क्योंकि कलर हमारे पास और बच गया है अभी। अब ये ब्लैक कलर का निकलेगा ट्वेंटी सी फोर, इसलिए यहाँ पर क्या हुआ, ऐड हुआ। लेकिन यहाँ पर देखिए टू कार्ड are red, रेड में से निकाल दिए देखिए हमने ट्वेंटी सिक्स सी टू, दो ही कार्ड निकाले अभी हमने, दो हमारे पास बच गए क्योंकि हमें फोर कार्ड निकालने को कहा था, इसलिए दो बच गए, इसलिए twenty C six two again इसलिए मल्टीप्लाई किया। I hope अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा कि कहाँ पर जो है एडिशन होता है और कहाँ पर जो है मल्टीप्लिकेशन होती है। अगर आपको मेरा पढ़ाया गया अच्छा लगता है, समझ आता है, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।